Welcome back to my new video friends. जैसा कि आप लोग देख पा रहे हैं दोस्तों, आज का हमारा डिस्कस रेसिडेंशियल House plan के ऊपर है कि आपको देखने को मिल रहा होगा कि हमने एक डिज़ाइंस किया है जिसका प्लॉट का साइज़ ये है, ट्वेंटी फीट चौड़ाई है और थर्टी फीट लंबाई है। और उसके अंदर हम लोगों ने जो दोस्त डिज़ाइन किया है, दो बेडरूम है, एक किचन से और दो टॉयलेट है और एक हॉल है और स्टेयरकेस के नीचे से आने के लिए रास्ता है। दोस्तों ये जो डिज़ाइंस है वो क्लाइंट के रिक्वायरमेंट के हिसाब से हमने डिज़ाइंस किया है, क्योंकि ये जो आपको डिज़ाइंस देखने को मिल रहा है ये ग्राउंड फ्लोर के लिए नहीं है, फर्स्ट फ्लोर के लिए प्लान तैयार किया गया है, क्योंकि क्लाइंट का रिक्वायरमेंट था कि ग्राउंड फ्लोर पे हमें जो भी एरिया बनता है वो सारे एरिया को हमें शॉप के लिए यूज करना है। तो दोस्तों चलिए हम आपको इस वीडियो के अंदर हमने बेडरूम, किचन, हॉल, टॉयलेट का साइज क्या रखा है आ, वो एक्सप्लेन करके हम आपको बताते हैं ताकि आपको डिटेल्स मिल सके। दोस्तों अगर ये वीडियो अगर आपको अच्छा लगेगा और तो प्लीज़ हमें कमेंट करके बताइएगा, और इसके के अंदर कुछ भी आपको मिस्टेक लगे तो फिर भी कमेंट करके हमें बताइएगा, क्योंकि हम आपका कमेंट हमारे लिए एक सजेशन बन जाता है और उसके अकॉर्डिंग ही आगे का हम डिज़ाइंस तैयार कर सकते हैं। तो प्लीज़ हमें कमेंट करके बताइएगा और वीडियो अच्छा लगे तो सब्सक्राइब भी कर दीजिएगा। चलिए हम वीडियो स्टार्ट करते हैं। दोस्तों ये जो स्टेयरकेस देख रहा है आपको उसी के नीचे से हमने इस के अंदर आने का स्पेस बनाया है इस डिज़ाइन के अंदर। दोस्तों जब आप इन करते हैं तो आपको सामने हॉल मिल जाता है और उसके बाद जब आगे बढ़ते हैं हॉल की तरफ से आगे तो आपको किचन देखने को मिलता है जिसकी चौड़ाई छः फीट है और उसके लेफ्ट तरफ से आपको एक बेडरूम दिख रहा है, देखने को मिल रहा होगा। दोस्तों उसकी चौड़ाई हमने बारह फीट नौ इंच रखा है और लंबाई दस फीट रखा है और पीछे के हिस्सा में किचन और बेडरूम हमने सेट किया है और उसी बेडरूम से हमने एक अटैच कॉमन टॉयलेट भी मास्टर बेडरूम के अंदर हमने दे रखा है, आ, क्योंकि ये क्लाइंट का रिक्वायरमेंट था। जब बेडरूम से वापस हम हॉल के अंदर आते हैं तो हॉल से अटैच ही हमने एक कॉमन टॉयलेट बनाया है जिसकी चौड़ाई हमने चार फीट ग्यारह इंच रखा है और लंबाई छः फीट रखा है। तो दोस्तों जब हॉल के अंदर कोई गेस्ट आता है या कोई और भी लोग होते हैं, अगर उनको वॉशरूम जाना होता है तो वो ना मास्टर रूम का टॉयलेट यूज़ करके ये कॉमन वॉशरूम को यूज़ हम कर सकते हैं।
तो और उस हॉल से अटैच हमने एक और बेडरूम तैयार किया है, जो फ्रंट के साइड में आपको देखने को मिल रहा होगा। रोड है इस फ्रंट के एरिया में। तो उसकी भी चौड़ाई और लंबाई जो हमने पीछे का रूम का दिया है, सेम हमने उसी डायमेंशन को यहाँ पे भी फॉलो किया है। और डायमेंशन इस प्रकार है, 12 फीट 9 इंच आपको चौड़ाई मिलेगी, लंबाई इनकी दस दस फीट मिल जाएगा। और इसमें दो चीज़ें और मेंशन किया है फ्रंट साइड के बेडरूम के अंदर दोस्तों, एक बालकोनी और एक जो खांचा आपको दिख रहा है यहाँ पे हमने कवर्ड के लिए अलमीरा, उसके लिए स्पेस बना दिया है, क्योंकि ये फ्रंट का एरिया है दोस्तों और इसमें थोड़ा सा लुक भी अलग होना चाहिए पीछे के एरिया की तरफ कंपेयर में। और दोस्तों ये टोटल एरिया बनता है 700 स्क्वायर फीट, मतलब 700 स्क्वायर फीट बनता है दोस्तों। और इनका छोटा सा परिवार है, उसके अकॉर्डिंग उसने ये डिज़ाइन तैयार करवाया है। उम्मीद करता हूँ दोस्तों ये वीडियो आपको अच्छा लगा हो। अगर अच्छा लगा हो तो प्लीज़ हमें कमेंट करके बताइएगा। और दोस्तों आप अगर इस नक्शा का या इस प्लान का आप स्क्रीन शॉट लेना चाहते हैं तो चलिए हम सेट कर देते हैं और आप ले लें। और आप सेम बनाना चाहते हैं तो आपको ये डायमेंशन भी मिल जाएगा और column के भी सारे डिटेल्स मिल जाएंगे। और भी कुछ चाहिए होगा तो दोस्त हमें कमेंट करके बताएं, हम डेफिनेटली आपके साथ में शेयर करेंगे। चलिए मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। Thank you so much.